गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, केम छो, सलाम। उम्मीद है आप सब लोग बेहतर होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं किसी साइंटिस्ट की बात नहीं करूंगा आपसे। मैं साइंटिस्ट का सीरीज चल रहा है, पैरेलल में बात करता रहूंगा आपसे मैं, नहीं तो वो मोनोटोनस होएगा पूरा कि पूरे सातों दिन हम एक जैसी बात करेंगे। तो कई बार हम क्या देखते हैं, हम सोचते हैं कई बार कि हम किसी की मदद क्यों करें। कई बार मन में क्वेश्चन उठता है कि यार किसी की मदद करने का क्या फ़ायदा है, क्यों उसकी हेल्प करें हम। मन, मन कभी-कभी थोड़ा लालची हो जाता है, या हम बोले स्वार्थी हो जाता है। लालची से बेहतर वर्ड है स्वार्थी हो जाता है। तो कई बार हम दूसरे की मदद करना नहीं चाहते हैं, हमें लगता है कि यार इससे कोई फ़ायदा नहीं है इससे, ठीक है। पर सच बात तो यह है कि हम दुनिया को जितना बड़ा समझते हैं उतनी बड़ी दुनिया होती नहीं है। जितना बड़ा हम इस दुनिया को समझते हैं ना, उतनी बड़ी दुनिया नहीं है ये। कहते हैं ना दुनिया गोल है, कोई भी कभी ना कभी दोबारा आपके संपर्क में आएगा जरूर, आपने मदद की हो चाहे ना की हो। आप जब किसी की हेल्प करते हैं, कोई आपसे मदद मांगता है, मदद मांगने का मतलब यह है कि जेन्युइन हेल्प की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। नहीं तो क्या होता है कि मदद के नाम पर जो है वो <laughs> हमने ये गौर किया है कि हमारे, अ, कंटेंट बहुत ज़्यादा इधर उधर शेयर होने लगते हैं, तो उसमें दिक्कत क्या होता है कि इससे ऑर्गेनाइजेशन को लॉस होता है और ऑर्गेनाइजेशन अपने एक पर्पज़ में काम कर रहा होता है। तो ऐसी मदद नहीं करना है जो एक प्रकार से किसी भी तरह की वर्चुअल इंटेलेक्चुअल कोई भी चोरी में इन्वॉल्व है, ठीक है ना। तो वो डाउट, मतलब मैं, मैं जब भी हेल्प की बात करता हूँ तो बच्चे सोचते हैं कि सर बोल रहे हैं कि उठा के पूरा मटेरियल सब जगह पे डाल दें, ठीक है। उससे बेटा आपके अपने ऑर्गेनाइजेशन को नुकसान होता है। तो मैं इतना ही बोलूँगा आपसे कि जब हम मैं हेल्प की बात करता हूँ तो एक जेन्युइन हेल्प की बात करता हूँ मैं। तो आ, हम कई बार कई लोगों की हम लोग जो है वो हेल्प करते हैं, तो उससे ये होता है, उससे जो है ना, आप जब भी कभी किसी की मदद करें ना तो ये सोच के मत कीजिए कि इसके बदले क्या मिलेगा। मैंने कभी आपको बहुत पहले कभी बताया हो, मुझे याद नहीं पड़ता कि मैंने बताया है कि नहीं बताया है, हो सकता है ये किस्सा रिपीट हो गया हो। वो ये है कि एक बार, अ, जब मैं, अ, मेडिकल कॉलेज में था तो उस ज़माने में जो है मुझे, मैं, मैं, मैंने आपको बताया 96 की मैं, मैंने, मैं एम बी बी एस के लिए गया था। तो उस समय ना 95 का मैं, मैंने तैयारी किया था पूरा, 96 का मेरा बैच था। तो 96 में जो है उस समय मेरा, मैं, मैं जो है पीएमटी में बहुत बढ़िया रैंक था, मेरा नंबर मेरे बहुत अच्छे थे। बॉटनी के अंदर 300 आउट ऑफ 300 थे, जूलॉजी में 300 में से 285 मार्क्स थे, मतलब 600 में से 585 मार्क्स मेरे दो ही सब्जेक्ट के अंदर थे। और ओवरऑल स्कोर मेरा जो है वो 1200 में से जो है वो 1068 स्कोर था, अच्छा रैंक था, सब कुछ बढ़िया था। तो उस समय हमारे विदिशा में कोई टीचर नहीं हुआ करते थे बॉटनी बताने के लिए, तो मैंने फिर के डी मिश्रा सर के कहने पर मैंने कुछ बच्चों को बॉटनी पढ़ाना शुरू किया, वो भी संडे टू संडे, ठीक है।
तो सैटरडे को मैं आ जाया करता था अपने कॉलेज से, दोपहर में हाफ डे होता था, आधे दिन में अपने ट्रेन पकड़ी विधि भोपाल से विदिशा आ गए अपना। सैटरडे को शाम को एक क्लास लिया तीन चार घंटे का, फिर संडे सुबह क्लास लिया, संडे शाम को क्लास लिया, और संडे को रात को बैठे या मंडे को मॉर्निंग में बैठ के अपना वापस भोपाल आ गए। पाँच दिन अपना मेडिकल कॉलेज अटेंड किया पूरा पाँच छः दिन। ये सिस्टम था हमारा उस समय। तब चूंकि अब एक ही बैच लिया करता था मैं, और सैटरडे शाम को क्लास लगेगी, संडे को सुबह क्लास लगेगी, सुबह सिक्स ए एम, सुबह छः बजे सुबह से क्लास लेता था मैं। छः बजे से दस बजे क्लास तक क्लास लूंगा मैं, फिर दो घंटे का ब्रेक दूंगा मैं बारह बजे, फिर बारह बजे से मैं क्लास लूंगा अपना तकरीबन तीन बजे तक। उसके बाद फिर जो है एक दो घंटे का ब्रेक, फिर क्लास लूंगा। ऐसे तो कोई कोर्स कैसे पूरा होगा? तो ऐसे लंबी क्लास लिया करता था मैं। पता नहीं कहाँ से इतनी एनर्जी आती थी उस समय कि मैं आठ आठ घंटे नौ नौ घंटे क्लास ले लिया करता था। बच्चे, मैं सोचता हूँ कि वो बच्चे इतने घंटे बैठा करते थे, वो कौन बच्चे थे, है ना। ठीक है, वो बड़े मतलब आ, सताए हुए प्राणी थे एक प्रकार से। तो उस समय मेरे मेरी क्लासरूम में बच्चे जब चूँकि मालूम था कि अब दस बजे तक सर क्लास लेंगे, फिर ग्या- बारह बजे से फिर क्लास लेंगे, तो वो बच्चे, कई बच्चे अपने जिनके घर आसपास थे वो अपने आसपास के घरों में अपने घर में खाना खाने चले जाया करते थे, ठीक है। कुछ बच्चे जो थोड़े दूर से आते थे तो वो अपना खाना लेके आते थे। तो एक बच्चे लड़का था, वो अपना आ, विदिशा के पास कोई एक गांव था, दस बारह किलोमीटर दूर गांव था, बारह तेरह किलोमीटर गांव था। वहाँ से साइकिल पे अपनी कॉपी रजिस्टर दबाएगा, साइकिल के पीछे होता ना कैरियर, उसमें अपना रजिस्टर दबाएगा, है ना, और वहाँ से साइकिल चलाता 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 वो विदिशा आया करता था मेरे घर तक पढ़ने के लिए। बारह या पंद्रह किलोमीटर पड़ता होगा उसका घर, ठीक है। अब वो दो घंटे के गैप में वापस घर जाए, खाना खा के आए, तो वो अपना खाना लेके आता था। वो किसान परिवार का बेटा था, बहुत थोड़ी सी ज़मीन उनके पास थी। तो एक दिन क्या हुआ, वो अपना लंच कर रहा था। लंच करते हुए मैंने देखा कि ऐसे ही मैं निकला अपने हॉल, जो क्लासरूम से एक हॉल था, हम लोगों ने कमरे फोड़ के एक हॉल बना लिया था घर में। तो उस समय आ, घरों में तो छोटे कमरे होते, तो दीवारें हटा के लंबा हॉल बन गया था। तो मैं निकला किसी काम से नीचे, तो मैंने देखा वो लंच कर रहा है। तो मैंने देखा कि वो अपनी आ, दो या तीन रोटी, जिसमें कोई घी भी नहीं लगा, बिल्कुल बगैर घी लगी रोटी, और नमक और लाल मिर्च जो है वो मिला के लेके आया था, उससे लगा लगा के रोटी खा रहा था वो। मन को बड़ा ख़राब लगा। मैंने मम्मी को बताया कि एक बच्चा आता है पढ़ने के लिए, मम्मी ना वो उसको तो सब्जी घर में बनती है तो थोड़ी एक कटोरी सब्जी भिजवाया करो नीचे। तो उन्होंने एक कटोरी सब्जी जब भी वो लंच करने बैठा उसको बोल दिया, वो बड़ा शर्माया करता था के, लेकिन हमारा जो एक, एक असिस्टेंट था उसको बोल रखा था हमने कि भाई जाके तुम नीचे एक कटोरी सब्जी दे दिया करो उसको, ठीक है। तो वो लड़का जब भी देखिएगा खाना खाने को तो उठेगा, एक कटोरी सब्जी दे देगा उसको, ठीक है। तो छोट एक कटोरी सब्जी सिर्फ, है ना। जब तक क्लास चलती रही कुछ महीनों तक, तब तक ऐसा चलता रहा, ठीक है। हमको मन में खराब लगा इसलिए हमने वैसा किया, बाकी इसका कोई वो नहीं था कि भाई इस कटोरी सब्जी के बदले क्या मिलेगा। बच्चा था, बाहर से आया करता था, इतनी मेहनत करता था। फीस भी उसकी हमने आधी ली थी, ली थी लेकिन फीस, ठीक है, आधी ली थी फीस हमने। खैर मंथली फीस दो सौ रुपये महीना हुआ करती थी उस जमाने में, तो सौ रुपये दिया था उसने। फिर आ, समय गुजर गया, वो सिलेक्ट हो गया मेडिकल में, है ना, उसी साल वो सिलेक्ट हो गया मेडिकल में, अपना एमबीबीएस किया, सब किया। Now he is a one of the biggest surgeon. मतलब मैं नाम डिस्क्लोज नहीं करूंगा क्योंकि कई बार आदमी को अच्छा लगता है कि हमारे पुर-, पुराने हम्बल बैकग्राउंड के बारे में हमारे टीचर ने सबको बताया, नाम लेके बताया, तो मैं नहीं चाहता। अभी मुझे, मुझे मालूम है कि उसका बहुत ऊपर स्टेटस है उसका, है ना। He is having car worth rupees forty lakh rupees, चालीस लाख रुपए, पचास लाख की कार है उसके पास में। तो अभी बड़ा सर्जन बन चुका है वो और बड़ा इफिशिएंट डॉक्टर में से एक है। अभी हाल ही में एक कॉन्फ्रेंस थी, उस कॉन्फ्रेंस में मुझे मिला वो और उसने मुझसे जो है वो मुलाकात किया, पहचाना खुद, उसने बताया कि सर मैं वो हूँ, ऐसा ऐसा करके। तो मुझे मन में बड़ा अच्छा लगा देख के। मुझे, अ, ये बात समझ में आई यहाँ पे कि इसने उतने लोग थे उसमें से आके मुझे पहचाना, मुझे किसी ने बताया था कि तो बहुत बड़े सर्जन है यहाँ पे दिल्ली में है, ये ऐसा है वैसा, फला हॉस्पिटल में, ढिका हॉस्पिटल में, तमाम के। तो वो, तो वो, मुझे लगा कि सबसे बड़ा जो दिल को जो खुशी होती ना, तो मुझे वो, वो उसने मुझे बताया कि सर मैं वही हूँ जिसके लिए आप एक कटोरी सब्जी भेजा करते थे। He invited me, uh, for a dinner in, uh, hotel, uh, लीला में उन्होंने डिनर के लिए मुझे इन्वाइट किया, मैं गया भी, मिला, तो मतलब तमाम। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि वो जब आप किसी की हेल्प करते हैं तो आपको नहीं पता आप किसकी हेल्प कर रहे हैं, कौन क्या फ्यूचर में कर जाएगा। अभी हाल ही में ये किस्सा क्यों याद आया मुझे, मैंने अभी इंडियन आइडल में अभी मैंने पढ़ा कहीं पे, ये जो हिंदुस्तान टाइम्स में कहीं आर्टिकल आया था कि नेहा कक्कड़ जो है वो एक बार पहले कभी किसी ज़माने में इंडियन आइडल से वो रिजेक्ट कर दी गई थी, अब हालांकि वो जज करती हैं उसको वो। तो नेहा कक्कड़ ने अभी हाल ही में किसी का ऑडिशन चल रहा था वहाँ पे, तो एक लड़का आया वहाँ पे, उस लड़के ने अपना नाम बताया, नेहा कक्कड़ ने उस, ने उसका नाम सुना, उससे पूछा करते क्या हो, गा-, कब से गा रहे हो, उसने बताया अपने बारे में, उसने बताया उसके पिताजी जो जगराता किया करते थे, अपने पिताजी का नाम बताया। तो नेहा कक्कड़ ने पूरे को फिर याद आया कि उसके जो फादर है, जब नेहा कक्कड़ छोटी रही होंगी, नेहा कक्कड़ बहुत बड़ी सिंगर है इंडिया की, नेहा कक्कड़ उनकी बहन सिस्टर जो थी और उनका ब्रदर जो था, ये तीनों छोटे-छोटे बच्चे जो है ना जगराता करते थे। नेहा ने बताया कि बहुत गरीब परिवार से थे वो लोग, है ना, कई बार उन लोगों ने खाना भी खिलाया इन लोगों को, उन्हीं के घर में एक कमरे में किराए से रहा करते थे र-, और रात में उनकी चूंकि बैंड था, रात में जो बच्चे दोनों छोटे-छोटे बच्चे जो है वो जाके जगराता करेंगे, गा-, भजन गाएंगे, सब करेंगे। ऐसे शुरुआत किया। फिर दोनों भाई बहनों को जो है, दोनों छोटे अपनी बहन और अपने भाई को नेहा ने, अ, मुंबई भेजा कि भाई तुम वहाँ जाके कुछ गाकर देखो। मुंबई में बड़ा स्ट्रगल था, रहने को घर नहीं, छोटा सा चौल जैसा एक कमरा मिला, उसका किराया जगराता करती थी नेहा कक्कड़ अपने ऋषिकेश में जगराता करती थी और वहाँ से पैसा भेजा करती थी जोड़ जोड़ के अपने भाई बहनों को मुंबई के लिए। टोनी कक्कड़ जिससे उनका ब्रदर है। फिर यहाँ पे काम शुरू हुआ उनका और फिर धीमे धीमे जो है वो तीनों भाई, भाई बहन जो है वो इंडस्ट्री में छा गए। नेहा जो है वो सबसे बड़ा नाम है इंडस्ट्री के अंदर सिंगर्स में, नेहा कक्कड़।
हाल ही में मैरिज भी हुआ उनका। तो उन्होंने अपने लैंडलॉर्ड के, अपने मकान मालिक के लड़के को पहचाना और पूरा पुराने किस्से याद किए उन्होंने। और मतलब आप सोचिए ना कि ये दुनिया कितनी गोल है कि वो उसके घर में उसके पिताजी के साथ जगराते में जाने वाली छोटी-छोटी बच्चियां आज बड़ी हो गई है और वो इतनी बड़ी सिंगर बन गई कि वो जज कर रही है इंडियन आइडल को, और सामने उन्हीं, उन्हीं का बेटा सामने आया हुआ है गाना गाने के लिए। और वो नेहा ने इसको एक्सेप्ट किया, बहुत दुख हुआ उसे कि मैं तुम्हारे पिताजी से नहीं हो पाई, शायद वो नहीं बचे अब, अ, नहीं रहे वो। तो कहने का मतलब ये है कि वो, दुनिया इतनी बड़ी नहीं, इतनी बड़ी हम सोचते हैं। इसलिए जब भी कभी किसी से प्यार से दो बोल बोलने से, किसी की मदद करने से कुछ नहीं बिगड़ता बेटा। कभी life में आपको ऐसा लगता है ना कि हम, अ, बहुत ज़्यादा स्वार्थी बनते चले जा रहे हैं, सेल्फिश, तो रुकिए, सोचिए ज़रूर। क्योंकि जिन लोगों को हम अभी जो है ना, जिन लोगों को हम अभी एकदम अवॉइड कर रहे हैं, जिन लोगों से हम बुरा व्यवहार, व्यवहार कर रहे हैं, उनका भी वक्त बदलेगा। इसलिए किसी आदमी के बारे में राय कायम मत कीजिए। जब वक्त बदल जाता है ना तो राय भी बदलनी पड़ती है। ठीक है, मैं जरूर बोलता हूं कि जब आप पढ़ने बैठते हैं, अपने लक्ष्य के लिए हैं आप, तो हमेशा जो है वो टी क्यू पी का ध्यान रखिए। टी क्यू पी का मतलब है टोटल क्वालिटी पीपल, मतलब जिन लोगों से आपका लंबा इंटरेक्शन है वो वैसे लोग होना चाहिए जो आपके लिए मोटिवेटिंग हो, आपको सपोर्टिव हो। जो डिस्ट्रक्टिव लोग हैं उनको अवॉइड कीजिए, उनको क्षमा कर दीजिए। तुमको बुरा बोलते हैं, नेगेटिव बोलते हैं, उनको क्षमा कर दीजिए। जो पॉजिटिव बोलते हैं उनको अपने एसेट में शामिल कर लीजिए कि वो आपके एसेट है, वो आपको, आपको सपोर्ट करते हो। कई लोग बुराई करने वाले हैं ना, आपको सही दिशा भी बताते हैं। वो जब आपकी बुराई करते हैं तो आप लगते हो कि आपके सिस्टम में ये फॉल्ट है। किसी ने मुझे बोला कि Biomentors के ऐप में सर वीडियो डाउनलोड करते हैं, ऐप बहुत, डेटा बहुत कंज्यूम होता है, डेटा फिक्स करो, यूट्यूब जैसा बनाओ। हमारी टीम जो है एक साल तक रिसर्च करती रही, एक साल तक। अब जाके उन्होंने सॉल्यूशन निकाला, जो अभी टेस्टिंग पे गया था सॉल्यूशन, अभी पूरी तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हुआ, हो जाएगा वो कुछ दिन में। अभी एक टेस्ट वीडियो निकाला कि 100 एमबी के अंदर उन्होंने जो है पूरा एक सवा घंटे का बेहतरीन क्वालिटी का वीडियो करके देखा उन्होंने, बच्चों ने फीडबैक दिया, कुछ को थोड़ी दिक्कत गई, कुछ को दिक्कत नहीं गई, मतलब मिक्स फीडबैक था उसमें। टीम उसको लेकर और इम्प्रोवाइज कर रही है। तो कई बार कुछ लोग बुराई निकालते हैं ना, उसको पॉजिटिव लेना पड़ता है उसका। हमने आज हमारे एप्लीकेशन Biomentors के एप्लीकेशन में हमने आज यूट्यूब के लेवल पर लाके खड़ा कर दिया उसको हमने, कि तुम्हारा टेक्नोलॉजी ऐसा कर दिया हमने कि तुम टू फोर्टी पी वीडियो देखोगे फोर एट्टी की क्वालिटी आएगी। डेटा कंजम्पशन भी जो है वो आपका सीधा घट के टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड एमबी से घट के हंड्रेड एमबी, एट्टी एमबी हो गया वो। कोशिश किया हम लोगों ने, कुछ बोले बगैर हमारी टीम लगी रही, कोशिश करती रही और फाइनली उन्होंने सॉल्यूशन को ढूंढ लिया। उन्होंने, हमने कई बड़े प्लेटफॉर्म से मदद मांगी, उन लोगों ने बिल्कुल मदद नहीं की हम लोगों की। उन लोगों ने बोला नहीं नहीं ऐसा नहीं, ऐसा है वैसा है, गोल गोल घुमाते रहे हमको, आप देख लो ये सॉल्यूशन देख लो, नहीं मिली। हमने एचटेक कंपनी जो इस फील्ड में काम कर रही है उनसे भी बात किया, किसी ने हेल्प की। टीम ने नए सिरे से पूरा खोजा, आर एन डी किया, खोज खोज के खोज खोज के समय लगा इसमें, पर पहुंच गए वो।
मैं इतना जानता हूँ कि आप जो है, आपको सिर्फ अपने, मैंने कहा सिर्फ अपने इंटेंशन प्योर रखने हैं, आपको अपनी मंजिल नजर के सामने रखनी है, इंटेंशन प्योर रखने हैं, बाकी फिर कुछ मत सोचो जिंदगी में। लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स काम करते हैं। जो तुम ऊर्जा जहाँ लगाओगे ना वो लौट कर जरूर आएगी। नेगेटिव में लगाओगे तो नेगेटिव लौट के आएगी, पॉजिटिव में लगाओगे तो पॉजिटिव लौट कर आएगी। आपको बस सही दिशा में ऊर्जा लगानी है। Have a great day, all the best, bye bye.